चुनाव के वक्त विपक्षी पार्टी के लोग इस तरह की गतिविधियां करते हैं। राष्ट्रीय जनता दल की तरफ से यह बात तेज प्रताप यादव के उस पत्र के संदर्भ में कहा जा रहा है जिसके जरिए वे कांग्रेस पार्टी के उम्मीदवार का समर्थन कर रहे हैं। Tejpratap yadav ने साफ कर दिया है कि अब उपचुनाव में वे एक जगह से राष्ट्रीय जनता दल के उम्मीदवार का विरोध करेंगे। यहां सबसे बड़ा सवाल यह उठता है कि अगर Tejpratap yadav पार्टी विरोधी गतिविधि करते हैं तो फिर उनके खिलाफ बोलने की हिम्मत कोई क्यों नहीं जुटा पा रहा है। सवाल यह भी है कि क्या अगर Tejpratap yadav लालू प्रसाद यादव के बड़े बेटे ना होते और फिर ऐसा कर रहे होते तो क्या फिर भी उनके ऊपर कोई कार्रवाई नहीं की जाती? नेता प्रतिपक्ष tejaswi yadav बोल रहे हैं कि उन्हें इसके बारे में कोई जानकारी नहीं है, मतलब कि tejaswi yadav ही मामले को टाल रहे हैं। कुछ दिन पहले ही कुशेश्वर स्थान से कांग्रेस पार्टी के प्रत्याशी अतिरेक कुमार के पिता अशोक राम ने Tejpratap yadav से मुलाकात की थी और जब यह मुलाकात हुई थी तब इस बात का अंदाजा लगाया गया था कि आने वाले उपचुनाव में Tejpratap yadav राष्ट्रीय जनता दल को छोड़कर कांग्रेस पार्टी के उम्मीदवार का समर्थन कर सकते हैं और कांग्रेस पार्टी के उम्मीदवार के लिए प्रचार भी कर सकते हैं। अब सब कुछ उसी के मुताबिक हो रहा है। कुछ लोग Tejpratap yadav के विधायकी को लेकर भी चर्चा कर रहे हैं, मतलब कि Tejpratap yadav की विधायकी उस वक्त जा सकती है जब राजद की तरफ से उन पर पार्टी विरोधी गतिविधियों में शामिल होने पर कार्रवाई की जाए या फिर विधानसभा अध्यक्ष से कार्रवाई करने की बात कही जाए। अब नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप देख रहे हैं हमारा विशेष कार्यक्रम एक्सप्लेनर। छात्र जनशक्ति परिषद की तरफ से जब इस बात का ऐलान किया गया कि Tejpratap yadav या फिर कह लीजिए कि उनके संगठन के द्वारा कांग्रेस के प्रत्याशी का समर्थन किया जाएगा, तब मीडिया में इस चीज की चर्चा होने लगी कि क्या Tejpratap yadav की विधायकी जा सकती है। हालांकि पार्टी की तरफ से अगर Tejpratap yadav पर कोई कार्रवाई हो तब यह संभव हो सकता है, लेकिन सवाल यह है कि क्या Tejpratap yadav पर किसी भी प्रकार की कोई कार्रवाई होगी। यह सवाल इसलिए उठ रहा है क्योंकि Tejpratap yadav ने खुलेआम अब पार्टी का विरोध किया है, लेकिन कोई भी बड़ा नेता इस पर मुंह खोलने को तैयार नहीं है। खुद नेता प्रतिपक्ष tejaswi yadav यह कहकर बात को टाल देते हैं कि हमारे संज्ञान में यह मामला है ही नहीं। उनसे जब Tejpratap yadav के बारे में सवाल पूछा जाता है तो वे बात को घुमाकर भारतीय जनता पार्टी और nitish kumar तक पहुंचा देते हैं। जब tejaswi yadav इस मामले पर बोलने को तैयार नहीं है तो जाहिर सी बात है कि राष्ट्रीय जनता दल के किसी और नेता में उनके बारे में कुछ बोलने का सामर्थ्य नहीं होगा। मामला लालू प्रसाद यादव के बड़े बेटे Tejpratap yadav से जुड़ा हुआ है, इसीलिए पार्टी के प्रवक्ता भी हर बात को टाल देते हैं, यह कहकर कि यह बात हमारे संज्ञान में नहीं है या फिर वे कुछ बोलना नहीं चाहते हैं। इसी संदर्भ में दैनिक भास्कर ने राष्ट्रीय जनता दल के प्रवक्ता चितरंजन गगन के हवाले से लिखा है कि जो पत्र सामने आया है उसकी कोई विश्वसनीयता नहीं है। राष्ट्रीय जनता दल मानती है कि यह विरोधी पार्टियों द्वारा कराई गई गतिविधि है।
मतलब साफ है कि Tejpratap यादव पर अभी भी बोलने के लिए कोई तैयार नहीं है। कोई इसलिए भी नहीं बोल रहा है क्योंकि कब Tejpratap यादव किसके बारे में क्या राय बना ले, इसका कोई भी ठिकाना नहीं है। पिछले लगभग महीना भर से इस बात की चर्चा चल रही है कि क्या Tejpratap यादव पर कार्रवाई होगी, लेकिन पार्टी की तरफ से आधिकारिक रूप से Tejpratap यादव पर अब तक किसी प्रकार की कोई कार्रवाई नहीं की गई है। Tejpratap यादव खुलेआम कहते हैं कि यह पार्टी किसी अन्य नेता के पिताजी की नहीं है, बल्कि हमारे पिताजी की है। मतलब वे संदेश देते हैं कि राष्ट्रीय जनता दल लालू प्रसाद यादव की पार्टी है और हम लालू प्रसाद यादव के बड़े बेटे हैं और इस लिहाज से हम पर उंगली उठाने का हक किसी और को नहीं है। अब कुशेश्वर स्थान से Tejpratap यादव के संगठन छात्र जनशक्ति परिषद की तरफ से कांग्रेस उम्मीदवार के समर्थन का ऐलान कर दिया गया है। हालांकि Tejpratap यादव ने खुद इससे जुड़ा कोई भी बयान नहीं दिया है। Tejpratap यादव की तरफ से कोई भी प्रतिक्रिया सोशल मीडिया के जरिए भी नहीं दी गई है। अब Tejpratap यादव कुछ दिन पहले शहाबुद्दीन के बेटे ओसामा के शादी में शामिल होने सिवान जा रहे थे, तब उनसे बारे में जब इसके बारे में सवाल पूछा गया तो उन्होंने खुद इस सवाल को टाल दिया। उन्होंने कहा कि यह अफवाह फैलाया जा रहा है। अगर Tejpratap यादव के असर की बात करें तो कुशेश्वर स्थान विधानसभा क्षेत्र Tejpratap यादव के विधानसभा क्षेत्र जहां से वे फिलहाल विधायक हैं उससे सटा हुआ है। कुल मिलाकर Tejpratap यादव ने अब खुलेआम पार्टी का विरोध कर दिया है, लेकिन फिर भी उनके ऊपर सवाल उठाने का हिम्मत कोई नहीं कर रहा है। राष्ट्रीय जनता दल के किसी भी नेता ने Tejpratap यादव के खिलाफ कार्रवाई की बात नहीं कही है। अब Tejpratap यादव अपनी मां राबड़ी देवी के बात को भी माने, इसकी उम्मीद भी बेहद कम है। फिलहाल हमें देखना होगा कि क्या Tejpratap यादव वाकई कांग्रेस पार्टी के समर्थन कर उसे कुछ फायदा दिला पाते हैं या फिर यह समर्थन सिर्फ और सिर्फ हवा हवाई रह जाता है। इस वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। वीडियो को शेयर कीजिएगा, अगर Facebook पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक कर लीजिए और अगर Youtube पर देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बाकी मिलते हैं फिर वो अगले वीडियो में किसी नई जानकारी के साथ। कैमरे के पीछे खड़े हैं पीयूष रसिया और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।